स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। मैं आज आप लोगों को इस सीरीज के जो 270 हो चुके हैं उससे आगे मैं बताने वाला हूं क्वेश्चन आंसर जो कि प्राचीन इतिहास का है। तो आज जो है प्राचीन इतिहास ख़त्म हो जाएगी, तो हम लोग चलेंगे आगे की तरफ अगले वीडियो में। तो आज का जो पहला जो क्वेश्चन है वह है कि पुष्यमित्र के शासन काल में यवनों ने भारत पर आक्रमण किया, यह जानकारी जो है प्राप्त होती है, कहाँ से प्राप्त होती है तो आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है वो है डी, इन सभी से, यानी कि महाभाष्य से भी होता है, गार्गी संहिता से भी और मालविकाग्निमित्र से भी होता है, ठीक है ना। तो अगले पॉइंट पे चले, अगले क्वेश्चन पे चले तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है वह है पुष्यमित्र शुंग बौद्ध धर्म का कट्टर शत्रु था। वो, वह जो है बात प्रमाणित होती है, किससे प्रमाणित होती है? तो इसका जो है दिव्यावदान से होती है। किससे होती है? दिव्यावदान से होती है। तो देखिए ये जो पुष्यमित्र है बहुत ही बड़े बौद्ध धर्म के जो है विरोधी थे और इसने बहुत से मतलब आदेश भी दिया था बौद्ध भिक्षुओं को हत्या, जो कि आगे आप लोगों को क्वेश्चन भी मिलेगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो शुंग वंश के पतन के बाद मगध पर किस वंश का शासक स्थापित हुआ? तो इसका जो सही आंसर है वह है कि काण्व वंश। काण्व वंश। तो देखिए ये जो है शुंग वंश के जो अंतिम शासक थे ना वो देवभूति था, और उसी वो जो है ना बहुत ही विलासी शासक था, मतलब अपने जो सुख सुविधा में ज़्यादा विलासी थे। और उसको जो है वासुदेव, ठीक है ना, कण्व, वासुदेव जो कण्व है उसको क्या कर दिए, पराजित कर दिए, यानी कि मगध से हटा दिए। और कितना में, तो तिहत्तर ईसा पूर्व में। और उसके बाद उनका जो है वंश का शासक हो गया काण्व वंश का, ठीक है। फिर अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़े। अगला जो क्वेश्चन है, काण्व वंश की सत्ता समाप्त की, किसने समाप्त कर दिए? तो इनका जो है सातवाहनों ने, यानी कि आंध्र सातवाहन उनका नाम था, और उन्हें काण्व वंश की सत्ता को समाप्त कर दिया। तो ये जो है इसका जो राजा था अंतिम, जो काण्व, काण्व वंश का जो राजा था अंतिम, वह था सुशर्मन, ठीक है ना। उसको सातवाहन राजा ने क्या कर दिया, हत्या कर दिया और अपने राज्य को यानी कि सत्ता को हाथ में ले लिया, ठीक है ना, अपने। तो फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है वह है, जो व्यक्ति बौद्ध भिक्षु का सिर लाकर देगा उसे सौ दिनार दिए जाएंगे, यह घोषणा की थी, किसने की थी? तो मैं पहले ही बता चुका था, पुष्यमित्र जो है वह क्या है, वह है बौद्ध विरोधी है, ठीक है ना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा पुष्यमित्र हो जाएगा, पुष्यमित्र द्वारा। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुंग वंश में कुल कितने शासक थे? तो शुंग वंश के अंतर्गत दस शासक थे। कितने थे? दस, जो आपका ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। परंतु इसमें जो है दस राजा एक सौ पचासी ईसा पूर्व से तिहत्तर ईसा पूर्व यानी टोटल एक सौ बारह वर्ष तक शासन किए दस राजा, ठीक है ना। फिर आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है पुराणों के अनुसार शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? तो पुराणों के अनुसार शुंग वंश का मैं बता चुका हूं कि कौन था, देवभूति। पहले ही क्वेश्चन में हो चुका था, मैं बता दिया था। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है वह है शुंग वंश के शासक देवभूति की हत्या कर दी थी, किसने किए थे ये भी हमने बता चुके हैं, तो आप लोग भी इसका आंसर बता सकते हैं। क्या हो जाएगा? वासुदेव यानी वसुदेव। फिर आपका जो नेक्स्ट है वह कण्व वंश की स्थापना की थी, किसने कण्व वंश की स्थापना की थी? तो ये भी इसका भी निर्णय हो गया था वसुदेव द्वारा, ठीक है ना, पराजित कर दिए थे किसको? तो वसुदेव जो है देवभूति को जो है पराजित कर दिए थे और मगध का राजा बने हुए थे। तो अगला जो क्वेश्चन बनता है वह है पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किया था, तो अश्वमेध यज्ञ जो है कितने बार किए थे? तो दो बार किए थे। और ये कहाँ से मिलता है? तो धनदेव के अयोध्या अभिलेख के अनुसार ये बातें की जानकारी मिलती है। और पुष्यमित्र ने न सिर्फ क्या है अश्वमेध ही यज्ञ किए दो बार, उसने अश्वमेध राजसूय और वाजपेयी यज्ञ भी किया। अश्वमेध दो बार, बाकी भी यज्ञ किए हुए थे। अगला जो क्वेश्चन है वह है शुंग काल में राजाओं ने किस भाषा को प्रोत्साहन दिया? तो इसका आंसर आप लोगों को बताना है, तो संस्कृत। फिर आपका जो नेक्स्ट है शुंग काल के उत्कृष्ट नमूने प्राप्त हुए हैं, तो इसका भी सही आंसर आप लोग देंगे सभी, भरहुत, बेसनगर, बेसनगर और बोध गया। फिर आपका जो नेक्स्ट है मगध पर शासन करने वाले राजवंश का सही क्रम है, तो इसका जो है आपका ऑप्शन सी, ऐसे बी और सी दोनों एक ही जैसे लगते हैं, हर्यंक, शिशुनाग, नंद, मौर्य, कान्व, शुंग, तो आप किसी में भी मार सकते हैं। तो अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह शुंग वंश की राजधानी थी, तो आप लोगों को पता होगा कि पहले राजधानी कहाँ हुआ करते थे, पाटलिपुत्र मगध की। तो यहाँ पर जो भी हम पढ़ेंगे मगध के बारे में उस सब की राजधानी लगभग पाटलिपुत्र ही थे, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा।
दो सौ पचासी का जो क्वेश्चन है वह कान वंश की राजधानी थी, तो इसका भी सही आंसर आपका क्या जाएगा, पाटलिपुत्र। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग शासक खारवेल ने मगध पर आक्रमण किया था, क्या कब किए थे? तो पहली शताब्दी ईसा पूर्व के अंत में, ठीक है ना। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है वह कलिंग नरेश खारवेल ने कहाँ से कीमती उपहार प्राप्त किया था? तो इसका जो सही आंसर है वह है अंग एवं मगध। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर स्पीड ज़्यादा होगा तो आप लोग स्लो करके देख सकते हैं, अगर स्पीड स्लो लगे तो इसको हाई करके भी देख सकते हैं। तो चलिए आप लोग ज़रूर रिवीजन में करेंगे अगर आप लोगों को ये सारी चीज़ें जानकारी है तो भी, ठीक है। तो गुप्तकालीन अभिलेखों से ज्ञात होता है कि गुप्त वंश का संस्थापक था, तो ये सबको याद होनी चाहिए, गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त थे। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्तकालीन अभिलेखों से ज्ञात होता है कि गुप्त वंश में महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी चंद्रगुप्त प्रथम ने, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक हुआ था, कहाँ पर हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि किस शासक ने वैशाली के लिच्छवी राजकुमारी कुमार देव से विवाह किया था? तो इसका आंसर आप लोग लगाएंगे चंद्रगुप्त प्रथम। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त के पाटलिपुत्र में राज्याभिषेक और गुप्त वंश के स्थापना का वर्ष था तो 320, ठीक है, ईस्वी। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है किस शासक ने स्वयं स्वयं को लिच्छवी दोहित्र कहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है गुप्त संवत का प्रारंभ माना जाता है, तो इसका आप लोग सही आंसर बताएंगे 319 से 20 ईस्वी में। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम ने अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किसको किया था? तो इसका समुद्रगुप्त सही आंसर हो जाएगा। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त सिंहासन पर आसीन हुआ था, कब हुआ था? तो 335 ईस्वी में। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? ये भी सबको जानकारी होगा, चंद्रगुप्त द्वितीय ने। फिर आपका चंद्रगुप्त निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने विक्रमादित्य की उपाधि धारणा की थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य, यही आपका सही आंसर है। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इत्सिंह द्वारा चेलिकेतो नामक एक राजा का उल्लेख किया गया, वह राजा था, तो वह राजा कौन था? तो श्री गुप्त जी थे। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है समुद्रगुप्त के विषय में प्रमाणिक जानकारी प्रदान करने वाला अभिलेख जो है वो कौन सा है? तो प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति के द्वारा ये समुद्रगुप्त के विषय में प्रमाणिक जानकारी प्रदान मिलता है। तो आप लोगों का जो लास्ट का जो क्वेश्चन का आंसर होगा और जो क्वेश्चन होगा उसको आपको ध्यान में रखना है कि चंद्रगुप्त द्वितीय की दूसरी राजधानी थी, तो ये भी याद होनी चाहिए उज्जैनी। तो इस तरह से ये वीडियो यहीं पर द एंड होता है। अब आप लोगों को बिहार का मध्यकालीन इतिहास अगले वीडियो से अपलोड होगा। तो प्राचीन अगर आप नहीं देखे हैं बिहार का तो सारा प्लेलिस्ट में है, आप जा करके उसको देख सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग पढ़ाई करेंगे और रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे ताकि जो चीज़ पढ़ लिए हैं वो भूले नहीं, उसमें गलतियां ना करें, सभी में निगेटिव होता है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.